हेलो गाइस, स्वागत है prem ki rasoi and tips and vlog में। तो गाइस आज हम लेके आए हैं गेहूँ के आटे से नई रेसिपी। तो गाइस यकीन मानिए कि ये रेसिपी आप लोग ने कभी इस तरीक़ा से बनाए नहीं होंगे। खाने में इतना बढ़िया लगता है कि आप एक बार बना लेंगे तो इस तरीके से बार बार मन करेगा बनाने को। तो गाइज ऐसी नई रेसिपी देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा कि जैसे वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों के पास तक पहुँचता रहे। इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसी के ऊपर एक कटन का कपड़ा रख लेंगे। ये हम बाउल से नाप के लिए है गेहूँ के आटा। अब उसको इस तरह से पोटली जैसा बना लेंगे। इसको इस तरह से सभी जगह लपेट के एक कोनर पकड़ के इस तरह से बांध लेंगे। तो ज़्यादा से ये वाइट कपड़ा पे ये बनाइएगा, क्योंकि वाइट कपड़ा रहता है तो इसमें कलर नहीं छूटता है। बढ़िया से इस तरह से गांठ बांध लेना है। बढ़िया से बांधने के बाद एक मीडियम कोई भी टिफिन लेंगे। उसके बाद टिफिन में हम इस तरह से डाल लेंगे। इसका ऊपर से ढक्कन लगा लेंगे कि इसमें पानी ना घुस पाए। उसके बाद गैस पे कुकर बैठाएंगे। कुकर में एक गिलास के लगभग पानी डाल लेंगे। पानी डालने के बाद एक कोई सी मीडियम प्लेट लेंगे। आपके पास रिंग हो तो रिंग को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको इस तरह से पलट के प्लेट को डाल लेंगे। उसी के ऊपर ये टिफिन को डाल लेंगे। कुकर को बंद कर देंगे और जो इसका सीटी है वो निकाल लेंगे। उसके बाद 15 मिनट गैस के फ्लेम तेज करके इसको बढ़िया से भाप लगाएंगे। 15 मिनट के लगभग हो गया है, गैस को बंद कर देते हैं। कुकर के ढक्कन हटा लेंगे। उसके बाद टिफिन को निकाल लेंगे। तो ये देखिए टिफिन में निकाल लिए है, थोड़ा भी अंदर नहीं पानी लगा है। अब हम इसको पोटली को गांठ खोल लेते हैं। अब हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे और उसी के ऊपर बड़ा सा छन्नी रख देंगे और इसको दोबारा हम छानेंगे। दोबारा छानने से जो इसका फुटका है बढ़िया से मिक्स हो जाता है।
तो ये देखिए कितना बड़ा बड़ा फुटका बना है। इसी तरह से होना चाहिए, तभी हमारा नाश्ता एकदम कुरकुरा बन के तैयार होगा। अब इसको हाथों से फोड़ देंगे इस तरह से। उसके बाद बढ़िया से इसको छान लेंगे। अब हम इसमें कुछ सूखा मसाला ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, दो चुटकी के लगभग इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच के लगभग अजवाइन इस तरह से मसल के ऐड करेंगे। इससे खुशबू बहुत बढ़िया आता है नाश्ता में, टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के लगभग देसी घी। आप चाहें तो देसी घी के जगह पे बटर, रिफाइन तेल कोई भी चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको एक मिनट इस तरह से मसल लेंगे। इस तरह से मसलने से, बटर या घी डालने से बढ़िया से मिक्स हो जाता है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो बढ़िया से तैयार करेंगे। एक बात को ध्यान रखना है कि पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो को टाइट तैयार करना है। आटा के डो तैयार करते हैं उससे हल्का सा टाइट रखना है। जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कितना सख्त आटा तैयार हुआ है। अब इसको हम दूसरा बाउल में ढक के दो मिनट के लिए रख देंगे। जब तक ये सेट हो रहा है हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। पेस्ट बनाने के लिए आधा छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर ऐड किए हैं, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला ऐड किए हैं। अब एक ये हमने नींबू लिया है, एक टीस्पून नींबू का जूस ऐड किए हैं। अब हम इसमें साथ ही साथ एक टीस्पून रिफाइन ऑयल ऐड करेंगे। ये सभी चीज़ को बढ़िया से मिक्स करेंगे। बढ़िया से मिक्स हो गया है। अब डो को देख लेते हैं, तो इसको हम साइड में रख देते हैं। दो मिनट के लगभग हो गया है, डो भी बढ़िया से सेट हो गया है। तो बनाने से पहले 10-12 सेकेंड इस तरह से मसाल लेंगे।
इस तरह से लंबा शेप बना के छोटे छोटे इस तरह से लड्डू के जैसा सारे डो को तोड़ लेंगे। अपना मनपसंद बड़ा या छोटा नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। उसके बाद चकला पर इस तरह से गोला लगा लेंगे। इसमें हल्का सा सूखा आटा लगाएँगे। उसके बाद रोटी के शेप बना लेना है। ज़्यादा पतला नहीं रखना है, ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। दोनों तरफ़ पलट के बेलने से एकदम बढ़िया शेप बन के तैयार होता है। उसके बाद मिर्ची नींबू के जो बेटर तैयार किए हैं, अब इसी के ऊपर इस तरह से सभी जगह मिला लेंगे। अपना मनपसंद तीखा जितना खाना पसंद करते हैं उसका हिसाब से उसमें डाल सकते हैं। उसके बाद दोनों तरफ़ से कोनर इस तरह से पकड़ के इस तरह से अप अप डाउन करके ये देखिए चुनट के जैसा बना लेंगे। तो जैसे साड़ी का चुनट देते हैं उसी तरह के चुनट देना है। उसके बाद पगड़ी के तरह सभी जगह घुमा के जो कोनर है नीचे इस तरह से चपका देना है। हल्का सा प्रेस दे के जात देना है। ये देखिए दोनों तरफ़ कितना बढ़िया बन के तैयार हो गया है। हल्का सा सूखा आटा लगाएँगे। इस हल्का हल्का हाथों से प्रेस देते हुए दोबारा रोटी के शेप बेल लेना है। रोटी से हल्का सा मोटा रखना है तो ज़्यादा ये पतला नहीं है, ये देखिए। उसके बाद पहले से हम गैस पे तावा रखे हैं। तावा बढ़िया से गर्म हो गया है, अब इसी के ऊपर नाश्ता को इस तरह से डाल लेंगे। एक दो जितना आता है उसका हिसाब से डाल के बढ़िया से इसको पका लेना है। तो हल्का सा ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब इसी के ऊपर बटर इस तरह से लगा लेंगे। अपना मनपसंद बटर या घी या रिफाइंड ऑयल कोई भी चीज़ इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। उसके बाद हल्का हल्का इस तरह से गैस के फ्लेम अप डाउन करके गोल्डन ब्राउन तक इसको सेक लेना है। दो से तीन मिनट लगता है सेकने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए दो दो एक साथ हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो ये देखिए कितना सुंदर बनके तैयार हो गया है नाश्ता। बाकी के जो बचा है इसी तरह से पका लेना है। तो गाइस टेस्टी के साथ साथ है ना कितना आसान नाश्ता बनाना, साथ साथ दो दो बन के तैयार हो गया है। तो गाइस आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।